सहारनपुर लोकसभा से गठबंधन प्रत्याशी Imran Masood साहब इस वक्त हमारे साथ हैं। उनसे बात करते हैं कि इस बार का जो चुनाव है वो किन किन मुद्दों पर लड़ रहे हैं। इमरान साहब, क्या क्या मुद्दे हैं इस बार सहारनपुर के लिए खास तौर से?
देखिए, सहारनपुर के लिए नहीं, मुद्दा इस वक्त देश के लिए है। जब देश के अंदर संविधान बदलने की चर्चा और हम कहें कि 400 सीट दे दो, हमें संविधान बदलना है, तो फिर सबसे बड़ा मुद्दा देश का संविधान है। हम देश के संविधान को बचाने के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए चुनाव में हैं।
अच्छा, India गठबंधन की यदि बात करें तो इस बार सपा और कांग्रेस का गठबंधन है। पिछली बार देखने को मिला था यहाँ पर बीएसपी और समाजवादी का गठबंधन था और वो जीते भी यहाँ से जो प्रत्याशी थे। इस बार किस तरह से देखते हैं इस गठबंधन को?
देखिए, हमारा गठबंधन बहुत मजबूत है। देश के अंदर इस वक्त संविधान को बचाने के लिए सब लोग संघर्ष कर रहे हैं और जो लोग संविधान को बचाने वाली ताकतों को कमज़ोर करने का काम कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी हो, वो उनको इतिहास माफ़ नहीं करेगा। उनको इतिहास माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि देश के संविधान के ऊपर इस वक्त संकट के बादल हैं और देश का संविधान बचाना इस वक्त हमारे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
अच्छा, सरकार कह रही है कि गरीबी रेखा से करोड़ों लोगों को उभारा गया है, बाहर निकाला गया, उसके बाद भी 80 करोड़ लोगों को जो है राशन दिया जा रहा है, तो ये विरोधाभास नहीं लगता आपको?
देखिए, सरकार का कहना कुछ है, करना कुछ है। सरकार कहती है कि देश के अंदर हमने विकसित भारत का निर्माण कर रहे हैं। अगर आप विकसित भारत का निर्माण कर रहे हैं तो फिर 80 करोड़ लोग आज तक भूखे बैठे हुए हैं, तो आप ही के आंकड़े कह रहे हैं कि आप 80 करोड़ को राशन दे रहे हो। अगर आप 80 करोड़ को राशन दे रहे हो फिर विकसित भारत कैसे हो गया? 130 करोड़ की आबादी में अगर 80 करोड़ लोग भूखे हैं और वो सरकार के राशन के ऊपर चल रहे हैं, चल रहे हैं, तो फिर ये तो स्थिति बहुत ख़राब है।
अभी भी आप देखिए, अब अयोध्या में राम मंदिर भी बन गया है, अब इसी राम भरोसे ही हमेशा रही है भाजपा, और अब जब राम आ गए हैं उसके बाद भी अब उसको भी भुनाने की कोशिश है।
राम चले कहाँ गए थे? राम का देश है, राम तो यहीं थे, राम कहाँ गए थे? ये राम का देश है। राम नारा नहीं विश्वास है, ये भौतिकता की नहीं मन की प्यास है। राम नहीं मिलेंगे मंदिर के फेरों में, राम मिलेंगे शबरी के झूठे बेरों में, राम मिलेंगे मर्यादा से जीने में, राम मिलेंगे हनुमान जी के सीने में। मर्यादित आचरण कीजिए, मर्यादित आचरण होगा तो राम तो आपको अपने मन में मिल जाएंगे। राम की कृपा केवल क्या एक ही लोगों पर होगी? राम तो सबके हैं, राम तो सब लोगों के हैं, राम की कृपा सबके ऊपर बरसेगी।
अच्छा, यहाँ देखने को मिल रहा है ज़्यादातर लोग कहते हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हिंदू मुस्लिम बहुत होता है, लेकिन यहाँ हमने देखा, हम पब्लिक के बीच में थे कल, जो लोग गर्दन से लेकर और माथे तक तिलक लगा रहे थे वो भी कह रहे थे कि Imran Masood हमारे हैं।
<laughs> तो एक बात तो बताइए, यही तो इमरान है, यही इमरान है। इमरान किसी का, सबका है इमरान। इमरान हर उस मजलूम आदमी का है जिसके साथ जुल्म होता है, मैं उसके साथ खड़ा हूँ, चाहे वो किसी जाति का हो, किसी धर्म का हो, उससे मुझे मतलब नहीं रहता है। और सभी लोग मुझे समर्थन देते हैं, सभी लोग मुझसे प्यार करते हैं। यहाँ खड़े हुए लोगों में 80% लोग नॉन मुस्लिम ही खड़े हैं, तो मुसलमान और हिंदू और ये सब बातें बेकार की बातें। ये देश हमारा है और हम इस देश के रहने वाले हैं, चाहे हिंदू हैं या मुसलमान हो, और यही हमारी ताकत है।
300 पार का नारा दिया था 2019 में तो राघव लखनपाल जो है वो हार गए। अब की बार 400 पार में क्या उनकी नहीं अभी पार होगी, क्या देखते हैं?
अभी तो उनकी नहीं यानी पार हो रही है, अभी 200 पार कर लें तब तो बात है ना। अभी आप देखिए कितना भयंकर विरोध चल रहा है क्षत्रिय समाज का, यहाँ से लेकर के गुजरात तक कितना भयंकर विरोध है। अभी तो उनको विरोध बहुत भारी झेलना पड़ रहा है और मैं समझता हूँ कि इस बार India गठबंधन देश के अंदर संविधान को बचाने के लिए जो लड़ाई लड़ रहा है उसके अंदर कामयाब होगा।
अच्छा, यदि Imran Masood या परिवार की बात करें तो जो एक तरीके से कहें कि वनवास जो है वो ख़त्म नहीं होके दे रहा है, अब तो चौदह साल से भी ज़्यादा हो गए हैं, तो इस बार क्या देखते हैं?
अब्राहम लिंकन भी बहुत बार हारे थे चुनाव, ऐसा नहीं है। राजनीति के अंदर आपका राजनीति में दिखना ज़रूरी है। राजनीति के अंदर मैं चार चुनाव हारने के बाद भी मेरी प्रासंगिकता बरकरार है, तो ये उपलब्धि है, बहुत बड़ी उपलब्धि है कि इतना चुनाव हारने के बाद भी आप मजबूती के साथ खड़े हुए हैं। ये लोगों की मोहब्बत ही है, लोगों का प्यार है, जिसके कारण मैं खड़ा हूँ। हार और जीत तो सब चलती रहती है।
इस बार क्या देखते हैं जो 2024 का चुनाव है, इसमें दिल्ली जा रहे हैं Imran Masood?
मुझे तो लगता है इंशाअल्लाह बहुत भारी वोट के साथ चुनाव जीत रहे हैं, जिस तरह का समर्थन मिल रहा है। ये पहली मर्तबा मैं अपने जीवन में चुनाव देख रहा हूँ जिस चुनाव के अंदर लोग घर पर आकर के प्रोग्राम लेने के लिए मेरे प्रोग्राम की मारामारी है और मैं टाइम पूरा नहीं कर पा रहा हूँ। तो मुझे नहीं लगता कि कोई इसके अंदर दिक्कत है, चुनाव बहुत अच्छा है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, उन्नाव से दो बार के सांसद हैं साक्षी महाराज, वो अब कह रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र का जो बातें की जा रही थी वो सब बेकार हैं, अब मेरी समझ में बात आ गई है, अब राम आए हैं तो रामराज होना चाहिए।
हाँ, तो रामराज होना चाहिए, हम भी चाहते हैं कि रामराज हो, लेकिन रामराज के रामराज के बारे में मालूम भी है क्या है रामराज? भगवान एक मिनट सुन लीजिए, भगवान श्री राम जिस वक्त वनवास के लिए गए तो वनवास क्यों गए?
वो कह रहे हैं कि सबको अधिकार मिले।
रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। वचन दे दिया था, पूरी जनता खिलाफ थी, लेकिन उसके बावजूद वनवास गए। और जब वनवास गए, वन देवी ने भगवान श्री राम का स्वागत किया और कहा भगवान मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? तो उन्होंने कहा क्या करेंगे आप मेरे लिए? भगवान ने कहा बहुत इसरार के बाद कि ठीक है, अगर आप कुछ कर सकती हो तो जिस रास्ते से मैं आया हूँ उस रास्ते को तुम साफ कर दो, उसके कांटे पत्थर सब निकाल दो, क्योंकि मुझे ढूंढता हुआ मेरा भाई भरत मेरे पीछे आएगा। तो ये देश राम का देश है। अगर राम ये है, मेरा आप राम है तो मैं भरत हूँ। इस देश का हिंदू राम है तो ये मुसलमान भरत है। और भरत को किसी तरह का कष्ट ना हो, ये राम की करुणा है। तो जब ये करुणा आपके मन में आ जाए तब रामराज की आप परिकल्पना कीजिए कि रामराज कैसा होना
अच्छा, मोदी जी तो कहते हैं कि सर्वधर्म की वो बात करते हैं, तो क्या लगता है कि राम की भूमिका में वो हैं?
चाहिए। <laughs> छोड़िए इस बात को, कैसी आप सवाल कर रहे हैं। राम भगवान है, राम भगवान है, राम करोड़ों लोगों की आराध्या आराध्य हैं, राम करोड़ों लोगों की आस्था के प्रतीक हैं, उनसे किसी व्यक्ति की तुलना नहीं की जा सकती, किसी भी व्यक्ति की। मैं सिर्फ उनकी नहीं कह रहा हूँ, मैं किसी भी व्यक्ति की तुलना नहीं की जा सकती।
लेकिन BJP वाले तो कहते हैं कि मोदी जी अवतार हैं, अवतरित।
अब BJP के लिए BJP वाले क्या कहते हैं, ये तो उनके लिए उनके नेता हैं, उनके लिए होंगे। प्रधानमंत्री हमारे लिए भी सम्माननीय है, हमारे देश के प्रधानमंत्री, हम उनका सम्मान करते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री हैं इसलिए सम्मान करते हैं।
Thank you. तो ये थे Imran Masood जो अभी प्रचार पर जा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जिस तरह का लोगों का समर्थन उन्हें मिल रहा है, इस बार लगता है कि जो उनका लगातार उनका उनके परिवार का यहाँ पर पिछले पंद्रह साल से ज़्यादा से वनवास चल रहा है वो इस बार ख़त्म होगा, यानी 2019 का जो लोकसभा चुनाव है उसमें वो वापसी करने वाले हैं। सहारनपुर से कैमरामैन विवेक के साथ Nagendra Bhati, anv network.